नमस्कार आप देखरें न्यूज एटी नाजिस्तान मैं हूँ आपके साथ आयूशी गुपता बुल्टिंगे शुरुवात करेंगे इस वक्त की बड़ी खबर के साथ मुक्यमंत्री भजलाल शर्मा पहुचे जैपूर डेप्टी सीम दिया कुमारी और प्रेम चंद बैरवा भी साथ में मौजूद है आपको बता दे कि सीम भजलाल शर्मा एयरपोर्ट से सीधे सांगानेर स्टेडियम के लिए रवाना हुए है हमारा संकल पविक्सित भारत कारिकरम में हिस्सा लेंगे तो ये बड़ी जानकारी आपको दे रहा है जैपूर सीम भजलाल पहुचे है दिल्ली के दौरे के बाद जैपूर सीम लोटे है साथी साथ डेप्टी सीम भी पहुचे है इस वक्त की ये बड़ी जानकारी आपको दे रहा है और दोनों जैप्टी सीम भी जैपूर पहुचे है और उनके साथ दोनों जelynप्टी सीम भी पहुचे है और कहा जारा है एरपोर्ट से सीधे सागानेर स्टेडियम के लिए रवाना हुए है क्या जौनकारी मुख्य मंत्री दिया कुमारी और प्रेम चंद बैर्वा है वो उनके साथ मौजूद है आप यहाँ पर देख सकते हैं उनका जो कार गेट है वो लग चुका है यहाँ पर उनका जो प्लेन करीब पांच मिनट से ज्यादा कर जो वक्त हो चुका है कि जब वहां पर यहाँ पर भिरतर कैंदर आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर जो कार गेट यहाँ पर जो निकलता वा नगेर आ रहा है तो देखिए हम आपको तस्वीर दिखा रहा है दिली दोरे के बाद जैपोर सियम भजनलाल लोटे हैं और तस्वीरे जिसमें आप देख पा रहा है कि काफिला रवाना हो चुका है और सागनेर स्टेडियम अब ये काफिला पहुचेगा तो वहाँ पर कारिक्रम का आयोजन उसी में भाग लेने के लिए सियम पहुचे है तो दोनों डिप्टे सियम भी जैपोर पहुचे है दिली दोरे के बाद जैपोर सियम लोट आए हैं एरपोर्ट से सीधे सागनेर स्टेडियम के लिए रवाना रोशन हमारे साथ लाइप जुड़े हुआ है रोशन अब सागनेर स्टेडियम के लिए सियम रवाना हो चुके है वहाँ पर कारिक्रम का आयोजन क्या दोनों डिप्टी सियम भी वहाँ पहुचेंगे इसको लेकर के कोई जानकारी देखिए अभी तक जो कारिक्रम है मुख्यमंत्री भधनलाल शर्मा का जो पहुचने का कारिक्रम है ऐसे में उनके पीछे जो डिप्टी सियम है प्रेमचन बैरवा वो भी निकले है संबवत है वो भी सांगानेर के जो कारिक्रम में शिरकत करें आप देखना यह होगा कि जो यहाँ पर जो तमाम तयारियां की गई है विक्सित भारत जो संकल्प जो यात्रा कारिक्रम को लेकर यहाँ पर तमाम तरीकी की जो तयारियां है लगातार जो सांगानिर के जो लोग हैं सीए मुख्यमंत्री बजनलाल शर्मा का इंतदार कर रहे थे क्योंकि बजनलाल शर्मा का ये वो इलाका है जहां से वो विधानसावाज शेतर है वहां से जो विधायक बने सीधे मुख्यमंत्री की कुर्सी तक पहुंचे में हैं ऐसे में कई ना कई मुख्यमंत्री भदलाल शर्मा भी इस कारिक्रम को लेकर उच्छा है और यहाँ पर लोग करीब पहले 11 बजे का समय था फिर जो समय के अंदर बदलाव देखने को मिला 12 बजे किया गया और वहां से ह संबोधन यहाँ पर रहने वाल है सबसे बड़ी जो बात है सबसे जो बड़ी जो टिक टिकी है वो यह है कि क्या मुख्यमंत्री भदलाल शर्मा अपने जो केबिनेट जो मंत्री है उनकी लिस्ट लेकर आएं देखिए हर किसी की जो निगाएं है इस बात के ओपर टिकी वी है कि जो मंत्री मंडल का जो विस्तार होना है ऐसे में उनमें कौन-कौन से नाम है वो रहने वाले हैं देखिए हमारे पार जो बीजेपी के जो नेता है वो भी यहाँ पर मौजूद है आप यहाँ पर देख सकते हैं मुकेश दादी जी क्या कुछ कहेंगे भदनलाल जी पर देखिए हम सब कार्यकरताओं के लिए एक खुशी की बात है कि हमारे बीज का कार्यकरता जब एक पार्टी ने उनको मुकादी और मुक्यमंत्री बनाया तो निश्चित रूप से हम सब के लिए घरो की बात और पूरे राजस्तान के हिंदूस ऑन के कार्यकरता इस पर है तो मुम्किन है मुख्यमंत्री जी लिस्ट लेक्राइए बता यह जा रहा है कि जो केबिनेट जो विस्तार है उसको लेकर क्या कुश गाएंगे इस में मुझे जान का रही है यह उनका विशेशा धिका रहा है वह जो करेंगे ठीक करेंगे अर। सब्सक्राइब तो देखिए तमाम जो लोग हैं कारिय करता हैं उनमें उत्सा है हर एक को ये जानना चाहता है कि जो केबिनेट में किन चहरों को जगे मिलेगी देखिए ये अपने आप में एम हैर इसी के उपर टक्टिकी लगाए हुए बैठे हुए हैं लोग ऐसे में अब देखना यहोग ह किन चहरों को मोका मिलता है देखिए बीजेपी जो आलाकामान है बीजेपी जो नेतरत्व है वो चोकाने वाले नामों के लिए जाना जाता है ऐसे में कहीना कहीं जो कददावर जो नेता है जो पूरु में मंत्री रह चुके हैं उनकी जो दिल की धड़कने हैं वो तेज ब जातिगत जो समेकरण हैं, छेत्रिय समेकरण हैं, युवा होने चाहिएं, पड़े लिखे होने चाहिएं, ऐसे उन युवा विधायकों के उपर निगाएं हैं, आप देखना यह होगा कि आखिर कून केमिनेट में जो अपनी जगे बना पाता है बिल्कुल रोशन, आब सभी की नजरे टिकी हुई हैं कि अज्वल्धी मंत्री मंदल विस्तार हो, जैसे कि आब बता रहे हैं कि कई युवाओं को भी मौका मिल सकता है और हमेशा से बीज़ेपी अपने च्वकाने वाले फैसलों की वज़े से जानी जाती है सुत्रों के अवाले से भी जानकारी है रोशन की दो से तीन दिन में ही मंत्री मंदल विस्तार हो जाएगा और सीम वो सुची लेकर के पहुचे हैं, चिंतन मंथन काफी हो चुका है और जाती समिकरंट सादने की भी पूरी तैयारी है दोहजाट चौबिस के लिहास से देखने को मिले, जिस तरीके से बीजेपी ने चुनाव लड़ा, राजस्तान में लॉइन ओडर को लेकर, पेपर लिग को लेकर उसका जो इफेक्ट आम जनता की बीच में देखने को मिले, ऐसे में कहीं न कहीं बीजेपी लापरवाई नहीं चाहती है जो केबिनेट विस्तार के अंदर डेले हो, इसे को को देखते वे, आप देखी कि कल अन फानन में मुख्य मनत्री को बुलाया गया, दोनों मुख्य मनत्रियों को वहाँ पर बुलाया गया इसके अलावा किरोडी मीना से उनकी मुलाकात हुई तो अपने आप में तहे कि एगले दूसे तीन दिन के अंदर जो पहली के विल्कुल रोशन आप नजर मना करती रखे आगे भी आपसे अपडेट लेंगे फिलाश शुक्रिये तमाब जानकारी साजा करने के लिए तो चले अपने रुकते हैं सुपर फास्ट खबरो की ओर जैपूर पहुचे सीम भजनलाश शर्मा दिली दौरे के बाद जैपूर लोटे सीम तो दिली दौरे पर अब मोखी मतरी भजनलाश शर्मा लोगसबाद द्यक्षों बिल्ला और नितिन गटकरी से मुलाकात की ओप्राश्पती से भी मिलेंगे सिया